Dear friends, Anoop study zone में आप सभी का स्वागत है। हम लोग वर्दी बैच स्टार्ट कर चुके हैं। आज हम physics के क्लास में बात करेंगे physics के पहले चैप्टर वर्दी, जो है वर्दी बैच के लिए, ठीक है। पहली क्लास जो होगी हम लोगों की Units and Measurement. हालांकि हम लोगों ने syllabus के बारे में थॉरली डिस्कशन प्रीवियस वीडियो में कर रखा है, ठीक है। क्या क्या पढ़ेंगे syllabus वाइज, टॉपिक वाइज, किस तरीके से क्या कर, जो है स्ट्रेटेजी है हम लोगों की, उसके बारे में डिस्कशन हो चुका है। तो आज क्लास में हम स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है Units and Measurement, ठीक है। <clears throat> वर्दी बैच में हम लोग बात करेंगे आज Units and Measurement, Units and Measurement, ठीक है। इकाई एंड उसके मापक, इकाई और मापक, ठीक है। देखिए Units and Measurement में इकाई और उसके मापक में हम पढ़ेंगे, क्या-क्या पढ़ेंगे, इसके syllabus को ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हम बात करेंगे इकाई और Measurement मापक की, तो किसकी यूनिट और किसकी Measurement की बात करते हैं physics में, तो हम लोग बात करते हैं जो है क्वांटिटी। किसकी बात करते हैं? क्वांटिटी, राशि के बारे में। देखिए क्वांटिटी बेसिकली अगर हम बात करेंगे कि जो क्वांटिटी होती, होती है हमारी राशि जो होती है वो क्या होती है, ठीक है। एक चीज़ और बच्चों हम लोग जो है कि ध्यान दीजिए कि हम यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। हालांकि आप लोगों को पीडीएफ ज़रूर मिल जाएगा जिसमें आप लोगों को टोटली कंप्लीट जो है हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल पीडीएफ आप लोगों को मिलेगी, जिसमें प्रॉपर आप लोगों की डेफिनेशंस भी आप लोगों को प्रोवाइड होंगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग कोशिश कीजिए कि यहाँ पे मैं जितना समझा रही हूँ आप समझने की कोशिश कीजिए और इम्पोर्टेंट जो जो चीज़ें मैं बताऊँगी उसको आप नोट कर लीजिए। हालांकि पीडीएफ आप लोगों को कंप्लीट बिल्कुल डेफिनेशन के साथ और बाइलिंगुअल दोनों लैंग्वेज में मिलेगी, ठीक है। यहाँ बात कर रहे हैं हम क्वांटिटी। अगर हम कहें कि क्वांटिटी क्या होती है, राशि क्या होती है physics में, अगर हम बात करेंगे कि हम किसकी Measurement करेंगे या किसकी यूनिट के बारे में पढ़ेंगे, तो हम कहेंगे कि क्वांटिटी एक राशि के बारे में। तो ये राशि है क्या चीज़, किस चीज़ को हम राशि कहते हैं, ठीक है। तो देखिए पहली कंडीशन, किसी भी भौतिक विज्ञान में जब हम क्वांटिटी राशि की बात करते हैं तो सबसे पहली बात हम करेंगे कि ऐसे, ऐसी कोई भी चीज़, कोई भी सब्सटेंस, कोई भी पदार्थ, ऐसी चीज़ जिसकी हम लोग क्या कर सकते हैं, हम उसको मेजर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, a quantity which can be measured, ठीक है। पहली बात अ क्वांटिटी और क्वांटिटी, या फिर कह लीजिए हम जब क्वांटिटी की ही बात करें तो कोई भी एनीथिंग, एनीथिंग लिख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। Anything that can be measured, anything that can be measured, ठीक है, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जिसको हम क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, मतलब उसको हम माप सकते हैं, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज़ जिसका हम क्या कर सकते हैं, जिस भी राशि को हम क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन, ऐसी चीज़ें जिसको हम नंबर में एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है, नंबर में एक्सप्रेस कर सकते हैं। पहली चीज़ जिसको हम क्या कर सकते हैं, कोई भी वस्तु, ठीक है, जिसे हम माप सकते हैं, ठीक है, माप सकते हैं, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या हो गई, व्हिच कैन बी मेजर्ड, ठीक है, एंड व्हिच है expressed in a number. Anything, anything that can expressed, express in number, किसमें भाई, नंबर में, ठीक है। ऐसी चीज़ें जिसको या तो हम क्या कर सकते हैं, जिसकी हम कोई माप कर सकते हैं, ठीक है, उसको मेज़र कर सकते हैं, या फिर जो कि हम किसमें उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, नंबर में। आई बात समझ में? मतलब जिस भी राशि के, जैसे अगर आप सपोज कीजिए मैं किसी भी राशि की बात करूं, ठीक है, जैसे मैंने कह दिया कि हमारा फोर्स है कितना, ट्वेंटी न्यूटन, ठीक है, सपोज करिए यहाँ पे हमारा फोर्स है, बल है, ठीक है, बल, अगर मैं बल की बात करूंगी, मैंने आपसे कह दिया कि यहाँ पे ये टेन न्यूटन है, फॉर एग्जांपल, कितना मैंने कहा, ten newton, is that clear. इसका मतलब हम लोगों ने बात करी दोस्तों कि जो ये टेन न्यूटन है ये क्या है, एक तरीके का आपका न्यूमेरिकल वैल्यू है, एक तरीके का आपका न्यूमेरिकल वैल्यू है, है ना, मतलब जिसको हम नाप सकते हैं, है ना, न्यूमेरिकल। साथ ही साथ क्या चीज़ देखी हमने कि उसकी अपनी एक यूनिट भी है, उसकी अपनी एक यूनिट भी है। तो मैं ये कह सकती हूँ कि जब मैं किसी क्वांटिटी, किसी राशि की बात करती हूँ, तो मैं ये कह सकती हूँ कि अगर कोई भी ऐसी चीज़, ऐसी वस्तु जिसका अपना एक तो न्यूमेरिकल वैल्यू हो और एक उसके साथ क्या हो, उसकी यूनिट हो, वो हमारी क्या कहलाती है, तो वो कहलाती है हमारी क्वांटिटी या फिर कह लो कि राशि, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं, हम पढ़ा बात कर रहे हैं physics में, ठीक है, हम भौतिक विज्ञान की बात कर रहे हैं। तो अगर भौतिक विज्ञान में हम बात करेंगे कि हमारे जो, ये तो हमने राशि की बात करी, दूसरी बात क्या होगी, फिजिकल क्वांटिटी, है ना, भौतिक राशि क्या होती है। देखिए अगर हम बात करें भौतिक राशि, फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं, फिजिकल क्वांटिटी।
चलिए भाई, फिजिकल क्वांटिटी क्या हो गई, इसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो कुछ नहीं, ऐसी राशि, ऐसी quantity which obey the physics law, ठीक है, ऐसी राशि, ठीक है, भौतिक राशि कौन सी, ऐसी राशियां, ऐसी कोई भी क्वांटिटी जो physics के लॉ को, अ, जो है कि, अ, फॉलो करती है। physics के लॉ का मतलब, physics के लॉ का मतलब यही चीज़, मतलब ऐसी क्वांटिटी जिसके पास अपना क्या हो जाएगा, एक न्यूमेरिकल वैल्यू होगी और एक उसका अपना यूनिट होगा, एक मात्रा होगी उसकी, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या हो जाएगी हमारी, उसकी अपनी कोई यूनिट होगी। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल दे करके बात करी कि टेन न्यूटन, मतलब दस उसकी क्या है, हमने कहा कि वही फोर्स लग रहा है दस न्यूटन का, बल लग रहा है दस न्यूटन का, तो हम समझ गए कि मतलब वहाँ पे एक न्यूमेरिकल वैल्यू है दस न्यूटन, न्यूटन उसकी क्या होगी, यूनिट हो गई। तो जिसके पास अपनी न्यूमेरिकल वैल्यू हो और जिसकी अपनी यूनिट हो, वो दोनों चीज़ें मिल करके हमारी पूरी क्या कहलाती हैं, भौतिक राशि कहलाती हैं। आगे बात समझ में, मतलब वो क्या होगी, हमारी फिजिकल क्वान्टिटी हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अब हम लोग जो है कि फिजिकल क्वांटिटी में हमारा <coughs> कितने टाइप्स होते हैं, <coughs> ठीक है। फिजिकल क्वांटिटी के टाइप्स की बात करेंगे हम, जिसमें हम बात करेंगे एक तो होती है fundamental quantity, ठीक है, fundamental quantity, और दूसरी होती है हमारी डिराइव्ड क्वांटिटी। चलिए बात किसकी कर रहे हैं, quantity, physical quantity, physical quantity, ठीक, भौतिक राशि, भौतिक राशि की बात कर रहे हैं। चलिए कितने प्रकार का होता है, तो जो आपका फिजिकल क्वांटिटी हो जाता है ये हमारा होता है दो टाइप का, ठीक है। कौन कौन से, एक तो हो गया हमारा फंडामेंटल, fundamental quantity, ठीक है, मौलिक राशि, ठीक है, या फिर कह लो मौलिक इकाई, मौलिक इकाई। दूसरी बात करते हैं हम जो है डिराइव्ड यूनिट, डिराइव्ड यूनिट, ठीक है। डिराइव्ड यूनिट का मतलब क्या हो गया, व्युत्पन्न इकाई, व्युत्पन्न इकाई की, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे समझते हैं कि जो हमारा fundamental quantity होता है, ठीक है, मतलब मौलिक इकाई जो होती है, क्या मतलब है इसका, देखिए जब हम यहाँ पे फिजिकल क्वांटिटी में बात करेंगे सात जो है आपके fundamental quantity, उससे पहले समझिए फिजिक जो fundamental quantity क्या होता है। देखिए fundamental quantity वो क्वांटिटी होती है फ्रेंड्स जिसमें हम लोग उसको अलग नहीं कर सकते, वो किसी भी चीज़ से मिल के नहीं बना होता। जैसे बात करूँ मैं आपसे मास, द्रव्यमान का, अब आप बताइए क्या द्रव्यमान को कहीं से भी आप अलग कर सकते हैं या किसी चीज़ से वो मिल के बना है? बिल्कुल नहीं। बात करेंगे किसकी? लेंथ की, लंबाई की, ठीक है। अगर हम बात करें जो है टाइम का, टाइम, ठीक है, तो टाइम को क्या हम किसी चीज़ से अलग कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। उसकी अपनी एक आइडेंटिफिकेशन है, वो किसी चीज़ों से मिल करके नहीं बनी हुई है, ठीक है, वो अपने आप में यूनिक है। तो हम अगर fundamental quantity की बात करते हैं या मौलिक इकाई की बात करते हैं तो मौलिक इकाई बेसिकली हमारे जो physics में जानी जाती हैं वो सात है, और इन्हीं सातों से ही क्वेश्चंस आप लोगों के बनते हैं सिर्फ, ठीक है। तो हमें अगर ये बात करनी हो कि भाई fundamental quantity क्या हो गई, ऐसी इकाई जो किसी फॉर्मूले से या किसी भी चीज़ से बनी नहीं हो, डिराइव्ड नहीं हो, वो अपने आप में एक अपनी बेसिक हो, एक अपनी आइडेंटिफिकेशन, मतलब उसको हम अलग नहीं कर सकते, जैसे कि मास, द्रव्यमान, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम सातों के नाम पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो सातों के नाम आप लोग लिख लीजिए, उसकी यूनिट से लेकर के, क्योंकि उसकी यूनिट भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, और उसका सिंबल भी इम्पॉर्टेंट है। तो हम सात जो बेसिक्स है हमारे, है ना, fundamental quantity है, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। चलिए, तो एक आप लोग इस तरीके से टेबल बना लीजिए, ठीक है, एक टेबल बनाइए। देखिए इसमें बात करेंगे हम लोग फिजिकल क्वांटिटी, ठीक है, फिजिकल क्वांटिटी, भौतिक राशि, ठीक है, इसकी बात करते हैं। दूसरे कॉलम में हम क्या करेंगे, उसकी यूनिट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, उसके यूनिट का नाम, इकाई। नेक्स्ट हम उसका सिंबल, चिन्ह, ठीक है, सिंबल चिन्ह की बात करेंगे। अब वो सात कौन सी हैं, देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे जो है लेंथ की, ठीक है, लेंथ लंबाई, ठीक है, लेंथ लंबाई। दूसरी हो गई आपकी मास, द्रव्यमान, ठीक है। तीसरी बात करते हैं टाइम, समय, चलिए अब देखिए लेंथ की, हम लेंथ किस में मापते हैं? लेंथ की जो यूनिट होती है, अगर हम लेंथ को मापने की बात करते हैं तो लेंथ को हम किस में मापते हैं? तो हम कहते हैं मीटर में। किस में? मीटर में। तो इसकी यूनिट क्या हो गई? मीटर। एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के यहाँ से भी बनते हैं। ये जो तीनों रो मैंने आपको बनाई है ना, ये तीनों चीज़ें आप लोग ध्यान से इसको सिर्फ समझिए, रटना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चंस आप लोगों के कई बार क्या दे देता है कि लेंथ दे देगा और लेंथ की आप लोगों से डायरेक्ट यूनिट भी पूछ लेता है। इतने आसान क्वेश्चंस भी बनते हैं आपके एग्जाम में, इसीलिए जो भी चीज़ें मैं आप लोगों को एक एक चीज़ बता रही हूँ, उस सब चीज़ों को आपको समझना ज़रूरी है। चलिए बात करते हैं लेंथ की। तो लेंथ की बेटा जो है कि हमारे यहाँ पे क्या यूनिट हो जाएगी? मीटर हो जाएगी, ठीक। सिंबल क्या हो जाएगा, है ना, लेंथ की अगर जो मीटर है, मीटर को सिंबल क्या हो जाएगी, तो हम क्या कहेंगे? एम, ओनली सिंगल एम, ठीक है। चलिए बात करते हैं मास, द्रव्यमान की। द्रव्यमान की बात जब हम करते हैं तो इसकी यूनिट क्या हो जाती है? अगर जो हमारा मास होता है उसको हम किस में नापते हैं, तो किलोग्राम में नापते हैं, ठीक है। तो इसका यहाँ पे यूनिट क्या हो जाएगी? किलोग्राम, किलोग्राम, ठीक है, किलोग्राम। चलिए अब इसको जो है कि हम किसमें, इसका सिंबल क्या हो गया, तो सिंपली केजी, किलोग्राम। चलिए बात कर रहे हैं टाइम का। टाइम का क्या हो यूनिट, टाइम की यूनिट क्या हो जाएगी भाई? सेकंड हो जाएगी, है ना, क्योंकि सबसे छोटी यूनिट इसकी सेकंड ही होती है। इसको किससे डिनोट करेंगे, तो एस से डिनोट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, हालांकि ये सारी चीज़ें आप लोगों को पीडीएफ में भी मिल जाएंगी, तो अभी ज़्यादातर आप लोग कोशिश कीजिए समझने पे, पीडीएफ तो आपको इसका मिल ही जाएगा। चलिए ये तीन हो गए हम लोगों के, ठीक है। हमने बात कर ली लेंथ, मास और टाइम की। नेक्स्ट है आप लोगों का, चलिए नेक्स्ट क्या हो गया, एम्पियर, या फिर कह लो इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट की जब हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट मतलब करंट को किस में नापते हैं, तो एम्पियर में, किसमें, एम्पियर, ठीक है, एम्पियर। और इसको डिनोट किससे करते हैं, तो ए से। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक करंट के बाद टेम्परेचर। टेम्परेचर, ताप की बात करते हैं। ताप, इसकी यूनिट क्या होती है, केल्विन। किस में नापा जाता है टेम्परेचर हमारा, केल्विन में, इस केल्विन में, ठीक है। केल्विन को किस तरीके से डिनोट करते हैं, तो कैसे करते हैं, ठीक है। ये हो गई आपकी पाँच, अभी दो और बाकी हैं और वो दोनों भी इम्पॉर्टेंट है। और एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिए, जब भी मैं आप लोगों को पढ़ाती हूँ, चीज़ें अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर किया करिए, इससे आप लोगों का रिविजन होगा। चलिए ये हो गए हमारे पाँच, अभी दो हम लोगों के बाकी हैं, ठीक है। टेम्परेचर हो गए, इलेक्ट्रिक करंट हो गए। इलेक्ट्रिक करंट को भाई हम लोग किस में नापते हैं, एम्पियर में। टेम्परेचर को किस में नापते हैं, केल्विन में, ठीक है। नेक्स्ट है हम लोगों का जो है कि अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, किस क्या होता है, amount of substance. Next one, amount of substance, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस क्या आप लोगों को पता है? अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जो होता है इसकी यूनिट क्या होती है, ठीक है, इसकी यूनिट होती है मोल। क्या होती है, मोल, ठीक है। इसको किस तरीके से हम जो है कि, अ, डिनोट करते हैं, तो इसको लिखेंगे मोल, ठीक है। चलिए next very important, next very important, luminous intensity, luminous intensity, ठीक है, ये पदार्थ का परिणाम, इसको लिख लीजिए हिंदी में भाई, पदार्थ का परिमाण। चलिए luminous intensity, next one and last one, luminous intensity. Luminous intensity मतलब ज्योति तीव्रता। <clears throat> किसकी बात करते हैं हम, ज्योति तीव्रता की। देखिए अभी यहाँ पे आपने मोल, ये सारी ल्यूमिनस इंटेंसिटी जर्नी आप लोग नहीं जानते होंगे। देखिए ल्यूमिनस इंटेंसिटी का मतलब क्या हो गया, ज्योति तीव्रता, जैसा नाम से ही पता चल रहा है। जब किसी हम फ्लेम की बात करते हो, जैसे कि अगर हम मोमबत्ती के फ्लेम की बात करें तो ये क्या कहलाती है, ज्योति तीव्रता, ठीक है। ये भी हमारी एक तरीके की फंडामेंटल जो है कि क्वांटिटी होती है और क्वेश्चन यहाँ से भी बनता है। चलिए फिलहाल यहाँ पे बात कर रहे हैं इसकी यूनिट क्या हो गई, मोल, आ, मोल किसकी यूनिट हो गई हमारी, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की। चलिए ल्यूमिनस, अ, इंटेंसिटी की बात करें तो इसकी यूनिट क्या होती है, तो इसकी यूनिट होती है कैंडला। क्या होती है इसकी यूनिट, तो कैंडला होती है, ठीक है, कैंडला, ठीक। इसको हम डिनोट करते हैं सी डी, कैंडला, ठीक है। ये अब देखिए क्वेश्चन कैसे बनते हैं यहाँ से। पहली बात तो आप लोगों को कई सारी इकाइयाँ देके, अगर जैसे सपोज करिए कि क्वेश्चंस आप लोगों को दे दिया कि अगर हमें बताना हो कि हम चार ऑप्शंस जैसे दे दिए, ठीक है, वहाँ पे हम लोगों ने दे दिया मान लीजिए कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसके साथ हम लोगों ने जो है कि डेंसिटी या फिर कोई ऐसी यूनिट दे दी जो कि हमारी एक तरीके की fundamental quantity है ही नहीं, तो तीन ऑप्शन ऐसे और एक सही आंसर दे के इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ लेगा। अगला क्वेश्चन किस टाइप का बन जाएगा आप लोगों का कि सपोज करिए आपको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन दे दिया ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ज्योति तीव्रता, इसकी क्या बतानी है आपको, यूनिट बतानी है। तो यूनिट कैसे बताएंगे जब आप यहाँ पे पढ़ाई किए रहेंगे, ठीक है। नोट करने पे बहुत ज़्यादा खासा ध्यान मत दीजिए, समझने पे ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि पीडीएफ आप लोगों को मिलनी है। चलिए आगे बात करते हैं, ये कैंडला सीडी, ठीक है, कैंडला सीडी इसकी क्या होगी, सिंबल होगी। तो इसकी जो आप लोगों को सिंबल है, सिंबल के साथ साथ आप लोगों को यूनिट और यूनिट के साथ साथ वो फिजिकल क्वांटिटी, ये तीनों चीज़ें ही समझनी है और याद रखनी है। और एक चीज़ ये साथ ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गई fundamental quantity. बात करते हैं हम डिराइव्ड यूनिट की, व्युत्पन्न इकाई। डिराइव्ड यूनिट क्या हो गई, जो कि वो नाम से ही पता चल रहा है, ऐसी यूनिट जिसको हम डेरिवेशन से बनाते हैं। डेरिवेशन मतलब या तो उसमें हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे सपोज कीजिए हमने कहा फोर्स, बल, फोर्स का अपना एक फॉर्मूला होता है, है ना, मास इनटू एक्सेलरेशन, मतलब फोर्स जो है कि आपका क्या है, कुछ फॉर्मूले से बना हुआ है। अगर हम बात करते हैं वर्क की, ठीक है, वर्क की, वर्क भी क्या होता है, किसी भी चीज़ पे, किसी वस्तु पे हम कितना बल लगाते हैं और उसमें जितना डिस्प्लेसमेंट होता है वही क्या कहलाता है हमारा वर्क, कार्य, ठीक है, वर्क कार्य। तो इस तरीके की जो आपकी फिजिकल क्वांटिटी होती है, ये फिजिकल क्वांटिटी जनरली क्या कहलाती है, डिराइव्ड, मतलब जिसमें हम फॉर्मूले से बनाए हैं। लेकिन आप खुद सोचिए, यहाँ पे जब हमने बात करी लंबाई की, जब हम बात करते हैं टाइम की, जब हम बात करते हैं मास की, द्रव्यमान की, क्या ये सब चीज़ें किसी चीज़ से डिराइव्ड है? बिल्कुल नहीं। उसके लिए अब यहाँ पे अगर मैं फोर्स की बात करूँगी तो मैं कहूँगी हाँ भाई फोर्स हमारा किसी फॉर्मूले से बना है। अगर मैं कार्य की बात करती हूँ, वर्क की बात करती हूँ, तो हम कहेंगे कि वर्क किसी जो है कि फॉर्मूले से बना है, डिराइव्ड है। तो ये डिराइव्ड यूनिट होती हैं। इसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं हम उसकी बात करेंगे। एक होता है हम लोगों का प्लेन एंगल, प्लेन एंगल, ठीक है। प्लेन एंगल कौन से होते हैं, जो टू डी डायमेंशन के लिए यूज़ किया जाता है। किसमें यूज़ किया जाता है, टू डी डायमेंशन के लिए, टू डायमेंशन के लिए, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट कहाँ क्या है, जहाँ से आपके क्वेश्चंस एग्जाम में बनेंगे, क्वेश्चन आपसे ये पूछता है कि जो प्लेन एंगल है इसकी यूनिट क्या होती है।
सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यही है जो आपके क्वेश्चन बनता है इसका आ, कि जो हमारा <laughs> प्लेन एंगल होते हैं इनकी यूनिट क्या होती है। यूनिट से क्वेश्चन हमेशा ही इंपॉर्टेंट बनते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। चलिए प्लेन एंगल की यूनिट की हम बात करते हैं तो ये हो जाता है रेडियन। क्या होता है भाई? रेडियन, ठीक है, ध्यान रखिए रेडियन, ठीक। चलिए आगे नेक्स्ट इसमें क्या होता है, इसमें एक्चुअली दो ही के बारे में हम पढ़ते हैं और यहाँ पे जो हमारा फंडामेंटल होता है ये तो हमने सात के बारे में डिस्कशन कर ही लिया है। चलिए दूसरा होता है हमारा सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल, ठीक है। सॉलिड एंगल के देखिए प्लेन एंगल किसके लिए होता है, टू डायमेंशन के मेजरमेंट के लिए। जब सॉलिड एंगल की बात करते हैं तो ये थ्री डायमेंशन के लिए। अगेन यहाँ से यूनिट से क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यूनिट से क्वेश्चन हम लोगों का क्या बन जाएगा कि इसकी यूनिट क्या है, इसकी यूनिट क्या है, मतलब जो सॉलिड एंगल है इसकी यूनिट क्या है। तो कुछ नहीं करना है, रटना भी नहीं है। अगर प्लेन एंगल का पता है रेडियन तो एस टी ई सिर्फ जोड़ दीजिए, स्टेडी रेडियन, ठीक है, S T E, S T T radian, ठीक है, स्टी रेडियन। ये क्या बन जाता है आपका सॉलिड एंगल की जो है यूनिट बन जाती है, ठीक है। ये तो बातें हो गई हम लोगों के किसकी जो है डिराइव्ड यूनिट और fundamental क्वांटिटी, और जो है कि डिराइव्ड क्वांटिटी या डिराइव्ड यूनिट दोनों सेम चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चंस किस तरीके के बनती हैं हम लोगों ने वहाँ उसके बारे में भी डिस्कशन कर लिया, ठीक है। तो क्वेश्चंस कैसे हम लोगों के बन जाएंगे भाई कि अब डिराइव्ड यूनिट में जनरली पूछता है तो क्वेश्चन कई बार सिंपली भी आप लोगों से पूछा जाता है कि आप लोगों को दे देगा फोर्स, फोर्स के साथ तीन ऑप्शन अलग अलग दे देगा, जैसे कि आपको दे देगा luminous intensity, length, mass, time, और उसमें दे देगा एक सपोज करिए फोर्स, और आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि इसमें से फंडामेंटल जो आपकी क्वांटिटी होती है, ठीक है, मतलब मौलिक इकाई कौन सी है। तो अगर ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी तो आप आंसर सही कर पाएंगे। हालांकि जैसे ही हम लोग टॉपिक को कवर करेंगे उसके बाद से हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है, तब हम देखेंगे कि किस तरीके का क्वेश्चंस होता है। इसीलिए जितनी चीज़ें हम लोग पढ़ रहे हैं उसको स्टार्टिंग से आप लोग रिविजन भी करते चलिए, ताकि जब मैं क्वेश्चंस करवाऊँ तो आपको किसी भी तरीके की डिफ़िकल्टीज़ नहीं होनी चाहिए, परेशानी नहीं होनी चाहिए। चलिए ये हो गई फिजिकल क्वांटिटी। तो फिजिकल क्वांटिटी कितने टाइप की हो गई, दो टाइप की हो गई। एक तो हो गई हमारी fundamental quantity मौलिक इकाई, और एक हो गई डिराइव्ड यूनिट व्युत्पन्न इकाई, ठीक है। इसमें हमारे सात तरीके के होते हैं, वो दो टाइप्स के होते हैं। इससे बाहर क्वेश्चन कतई नहीं जाना है आप लोगों का, क्योंकि syllabus में आपका यही है। बात करेंगे जब फंडामेंटल, तो ये तीनों ही चीज़ें आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि जितनी चीज़ें मैं आप लोगों को बता रही हूँ सारे क्वेश्चंस ऐसे बनते हैं। इसमें से आप यूनिट नहीं छोड़ सकते, सिंबल नहीं छोड़ सकते, और या फिर ये कह लीजिए कि इन सातों फिजिकल quantities को भी आपको पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये तो हो गए हमारे फिजिकल क्वांटिटी के टाइप्स। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट के बारे में।
इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट क्या जानते हैं आप लोग इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट के बारे में? आंसर्स आप लोग जो है कि कमेंट बॉक्स में करते रहिए, कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। देखिए इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट जो होता है, यहाँ से दो खास करके काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम लोगों के एग्जाम में, ठीक है। तो कितने टाइप के होते हैं इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। International system of unit, international system of unit, देखिए international system of unit generally देखा जाए तो ये फ्रांस से लिया गया है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में नहीं आते हैं कि इंटरनेशनल जो सिस्टम ऑफ यूनिट है ये कहाँ से आपका, अ, जो है लिया गया है, किस सन में लिया गया है, ये सब क्वेश्चन नहीं बनते हैं, ठीक है। जनरली क्वेश्चन जो बनते हैं वो अभी हम पढ़ेंगे। फिलहाल इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट अपने जानने के लिए आप समझ लीजिए कि फ्रांस से लिया गया है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम बात करेंगे इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट में, तो ये तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। जनरली तीन तरीके के होते हैं, एम के एस, ठीक है, सी जी एस, ठीक, and F P S. Next one is F P S. चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं, एक चीज़ और बात ध्यान से समझिए कि जब भी हम कभी डायमेंशन की बात करते हैं, <coughs> डायमेंशन की बात करते हैं तो डायमेंशन हमेशा जो है हमारा दोस्तों नापा जाता है लेंथ, मास और टाइम में। किसमें? लेंथ, मास एंड टाइम, ठीक है, लेंथ, मास और टाइम में। तो बात करते हैं यहाँ पे, देखिए इसको लिख लीजिए, लेंथ, मास एंड टाइम, मतलब लंबाई, द्रव्यमान, हम्म, एंड समय। चलिए क्यों, कहाँ इसका इस्तेमाल है अब देखते हैं। एम के एस की बात की, एम के एस जो होता है हमारा क्या हो गया, मास, ठीक है, द्रव्यमान की बात करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे एक minute, M K S, okay, metre, ठीक है, क्योंकि लेंथ की बात होती है ना पहले, ठीक है। चलिए लेंथ क्या हो गया हमारा, मीटर। हमने बात करी ना अभी की fundamental units होती है हमारी क्या होती है, लंबाई, और लंबाई को हम किस में नापते हैं, उसकी जो, अ, यूनिट होती है वो क्या होती है, मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा मीटर, ठीक है, मीटर, किलोग्राम, kilogram, okay and second. चलो भाई, ये क्या हो गया हमारा, मीटर, किलोग्राम और सेकेंड, लेंथ, मास और टाइम। मतलब जब मीटर की बात करते हैं तो हम किसकी बात कर रहे होते हैं, लेंथ की, लंबाई की, ठीक है। जब हमें यहाँ पे बात करनी होती है मास की, द्रव्यमान की, तब हम बात करते हैं किलोग्राम की, ठीक है। नेक्स्ट जब हमें बात करनी होती है टाइम की तो हम बात करते हैं सेकंड की। ये कौन सा सिस्टम है, एम के एस सिस्टम है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें जो है कि सी जी एस की। चलिए सी जी एस की बात करते हैं तो सेंटीमीटर, ठीक है, लेंथ के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर। जी के लिए हम क्या बात करते हैं, ग्राम। और जब बात करते हैं टाइम की तो हम बात करते हैं सेकंड की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगेन फिर सेंटीमीटर आपका किस चीज़ के लिए हो गया, तो सेंटीमीटर हमारा हो गया लेंथ, है ना, लंबाई, ग्राम हो गया हमारा मास, द्रव्यमान, ठीक है। और सेकंड की बात करें तो हमारा क्या हो गया, टाइम, समय की। नेक्स्ट अब यहाँ पे आ गया एफ पी एस, जिसमें होता है एफ हमारा जो हो गया फुट, पी पाउंड, ठीक है, और एस फॉर सेकेंड, टाइम के लिए, ठीक है। अगेन जो फुट हो गया, फुट किस चीज़ के लिए हो गया हमारा, लेंथ, लंबाई, फुट मतलब हम लंबाई की बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट पाउंड किसके लिए यूज होता है, तो मास के लिए, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड अगेन टाइम के लिए, समय की बात करते हैं हम इसमें, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, देखिए अब ये बात हो गई कि हम लोगों ने जब ये तीन चीज़ें पढ़ी हैं तो ये हम तीन इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट क्यों पढ़ते हैं, इन तीन की क्या ज़रूरत होती है। देखिए क्वेश्चन कैसे आते हैं ये हमें समझना ज़्यादा ज़रूरी है। पहली बात, जब हम मीटर की बात करते हैं तो हमने क्या कहा, लेंथ के लिए, ठीक है, किलोग्राम की मतलब मास के लिए, ठीक है, और सेकंड मतलब टाइम के लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या बनता है वो समझिए। क्वेश्चन आता है कि प्रेजेंट टाइम पे अभी जो चल रहे हैं प्रेजेंटली हम इसमें से कौन सा सिस्टम यूज़ करते हैं, तो ज़्यादातर जनरली सी जी एस और एम के एस दोनों यूज़ होता है, लेकिन प्रेजेंटली अगर हम देखें तो यही यूज़ करते हैं हम एम के एस सिस्टम, ठीक है। प्रेजेंट में ये भी इस्तेमाल होता है लेकिन कम यूज़ होता है, और इससे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं वो भी अभी हम देखेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि ये एफ पी एस किस समय में यूज़ करते थे, या फिर ये कह लो कि ब्रिटिश के समय में क्या यूज़ होता था, ठीक है। तो ये ब्रिटिश के समय में जब हम बात करते हैं, ब्रिटिश टाइम में, तब हम कहेंगे कि एफ पी एस यूज़ होता है। एफ पी एस का हालांकि अब इस्तेमाल नहीं के बराबर है, ठीक है। जब हम फुट, पाउंड और सेकंड की बात करते हैं तो फुट और पाउंड का तो इस्तेमाल अब सपोज करिए कि नहीं होता है लगभग लगभग, लेकिन जो प्रेजेंट में इस्तेमाल होता है वो होता है हमारा एम के एस। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या होती है कि क्वेश्चन हमारा किस तरीके से बनता है। देखिए क्वेश्चंस अगर हम बात करें तो हम बात करते हैं, जैसे कि हम बात करेंगे कि हमारी यूनिट जो हो गई, जैसे जूल हो गई और अर्ग हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। हालांकि क्वेश्चन अभी हम करेंगे, जैसे ये टॉपिक को थोड़ा सा कवर कर लेते हैं, क्वेश्चंस हम सब करेंगे, ठीक है। इसलिए क्वेश्चंस अभी यहाँ पे करवाने का मतलब है कि चीज़ें आगे हमें ये भी टेस्ट करना है कि आप लोग किस तरीके का रिवीजन यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले आप लोग इसको प्रॉपर समझिए और जब मैं क्वेश्चन करवाऊंगी तो मैं चाहूँगी कि आप लोग मुझे आंसर करिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे M K S, C G S, F P S की। तो यही तीनों ही इंटरनेशनल, अ, जो होता है हमारा सिस्टम ऑफ यूनिट होता है। क्वेश्चन क्या बनता है, प्रेजेंटली कौन सा यूज़ हो रहा है, तो जनरली हम लोग एम के एस में यूज़ करते हैं। एफ पी एस का इस्तेमाल कब होता है, तो, तो ब्रिटिशर्स के समय में होता था, बहुत पुराने टाइम में होता था, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट हो गया, ये तीनों, ठीक है। क्वेश्चंस ऐसे ही बनते हैं। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, बात करते हैं टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज़ में, ठीक है, जिसमें हम बात करेंगे scalar and vector quantity, very very important, जहां से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। हालांकि मान के चलिए कि एक क्वेश्चंस तो आप लोगों के तय ही रहते हैं इस टॉपिक से, ठीक है। चलिए आप लोग मुझे बताइए, अगर जब हम डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट हमारा क्या है, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है। चलिए बात कर रहे हैं हम types of, types of physical quantity, types of physical quantities, ठीक है, भौतिक गुणों के प्रकार। देखिए जब टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी में मेजरली हम लोग बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी जो होती है वो जनरली हम बात करते हैं इसमें स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी की। किसकी बात करते हैं, स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी की। चलिए स्केलर क्वांटिटी, ठीक है, स्केलर क्वांटिटी मतलब अदिश राशि, ठीक है। दूसरी वेक्टर क्वांटिटी, मतलब सदिश राशि, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि हमारा जो स्केलर क्वांटिटी होता है, देखिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप मान के चलिए कि इस चैप्टर से, इस टॉपिक से दो क्वेश्चन मिनिमम बनते ही बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस कैसे बनेंगे वो हमें आप, हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन ये मान के चलिए कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यकीनन दो क्वेश्चन तो इससे बनने ही बनने हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी की, अदिश राशि की। अदिश राशि क्या होती है? देखिए जब हम बात करते हैं, हम जब स्टार्टिंग किए थे तो हमने कहा कि भाई हम लोग जो क्वांटिटी के बारे में पढ़ रहे हैं, राशि के बारे में पढ़ रहे हैं, तो जो हमारी राशि होती है उसमें क्या होता है, एक न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, एक उसकी यूनिट होती है। यहाँ पे एक चीज़ और इंक्लूड करेंगे, बात करें हम डायरेक्शन के साथ साथ, ठीक है। चलिए तो जब हम बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी की, तो मतलब स्केलर क्वांटिटी क्या हो जाता है, जिसमें हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है, सिर्फ मैग्नीट्यूड की। किसकी ज़रूरत होती है? मैग्नीट्यूड की। मैग्नीट्यूड का मतलब मात्रा, मात्रा का मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है। जब हम न्यूमेरिकल वैल्यू की सिर्फ बात करते हैं तो हम बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी की। यहाँ पे हमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है, यहाँ पे हमें डायरेक्शन की ज़रूरत, दिशा की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो स्केलर, क्योंकि ये मेजर डिफरेंस है, हमें अगर स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी में डिफरेंस बताना होगा तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो आप लोगों का डिफरेंस देखने का है वो यही है कि जब हम मैग्नीट्यूड की बात करते हैं, स्केलर क्वांटिटी की बात करते हैं, तो हम कहते हैं कि स्केलर क्वांटिटी में हमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ध्यान दीजिए, हमें स्केलर क्वांटिटी में डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आई बात समझ में? लेकिन हमें मैग्नीट्यूड की ज़रूरत पड़ती है। अब ये मैग्नीट्यूड क्या भला है, देखिए मैग्नीट्यूड की बात करने का मतलब होता है मात्रात्मक वैल्यू, मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है। तो ये मैग्नीट्यूड का मतलब क्या हो जाता है कि हम न्यूमेरिकल वैल्यू की बात कर रहे हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब एक संख्या, ठीक है। तो जब हम ये कहते हैं कि कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन की तो ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन एक मैग्नीट्यूड मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू उसकी अपनी होनी चाहिए, तो वो क्या कहलाता है हमारा स्केलर क्वांटिटी। वो क्या कहलाता है हमारा <coughs> स्केलर क्वांटिटी। जैसे अगर मैं आप लोगों से कहूँ स्पीड, चाल की जब बात करते हैं, किसकी बात कर रहे हैं हम? स्पीड की।
चाल, ठीक है। हम जब स्पीड की बात कर रहे हैं, चाल की बात कर रहे हैं, अच्छा एक बात बताइए, जब हम कहते हैं कि कोई भी गाड़ी चाल क्या होगी, हम कहते हैं कि कोई भी गाड़ी अपनी क्या कर रही है, 20 किलोमीटर प्रति आवर के हिसाब से चल रही है, ठीक है। अब एक बात बताइए आप लोग, जब मैंने 20 किलोमीटर <coughs> बोला, क्या मैंने आपसे इसकी बात करी कि वो किस डायरेक्शन में चल रहा है, नॉर्थ में चल रहा है, साउथ में चल रहा है, ईस्ट में चल रहा है, वेस्ट में चल रहा है? मैंने डायरेक्शन को तो मेंशन नहीं किया। हालांकि डायरेक्शन हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप उसमें डायरेक्शन को मेंशन ही करिए, ठीक है। यही डिफरेंस है, यही फ़र्क है कि हम वहाँ पे मैग्नीट्यूड, मतलब जब हम स्पीड की बात करते हैं तो डायरेक्शन हमारी ज़रूरी नहीं है, लेकिन कितने किलोमीटर पर आवर, मतलब उसका मैग्नीट्यूड ज़रूरी है। Is that clear? Magnitude ज़रूरी है, मतलब हमने बात करी कि भाई स्पीड, तो हम ये कहना ज़रूरी नहीं समझते हैं कि वो 20 किलोमीटर नॉर्थ डायरेक्शन में चल रहा है, नहीं, हम कहते हैं उसकी स्पीड 20 किलोमीटर है, ठीक है, उसकी चाल इतनी है। तो मतलब हम ये कह रहे हैं कि मैग्नीट्यूड जिसमें सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करते हैं तो वो हमारा स्केलर क्वांटिटी हो जाता है या फिर अदिश राशि हो जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं वेक्टर क्वांटिटी की, तो वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड तो होता है, ठीक है, मैग्नीट्यूड तो होता है। जब यहाँ पे हम बात करते हैं मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, इसमें डायरेक्शन कंपलसरी हो जाता है, मतलब मात्रा तो होती होती है, साथ में उसके साथ दिशा की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो मतलब जब हम वेक्टर क्वांटिटी या फिर कह लो सदिश राशि की बात करते हैं तो हम कहेंगे कि उसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होना ज़रूरी है, ठीक है। यही मेजर डिफरेंस है हमारा स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, अदिश राशि और सदिश राशि के बीच में यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। अब एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिए कि देखिए, जब हम स्केलर क्वांटिटी में बात करते हैं ना, अब क्वेश्चन कैसे बनते हैं, अभी तो हम समझा रहे हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है, लेकिन हम इसको डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकते हैं ये ज़्यादा ज़रूरी है समझना, ताकि आप एग्ज़ाम में कंफ्यूज नहीं हो। देखिए, जब हमने बात करी क्या कि मैग्नीट्यूड और मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन की, समझेंगे कैसे, यहीं से आप लोग बेसिक कंसेप्ट, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि एक एक शब्द मेरे आप समझिए, क्योंकि जब चीज़ें समझे रहेंगे तो एग्ज़ाम में कंफ्यूज नहीं होंगे। अभी पढ़ेंगे समझ आता है, बट बाद में आप भूल सकते हैं। देखिए, मैग्नीट्यूड मतलब जिसमें न्यूमेरिकल, मतलब जिसमें हमें डायरेक्शन हो सकता है, ऐसा नहीं है कि होता नहीं है, लेकिन डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है, वो हमारा स्केलर क्वांटिटी हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए हमने बात करी स्पीड की। चलिए अगली बात करते हैं हम। अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि आप लोग मुझे बताइए वर्क क्या है, अगर मैं वर्क की बात करूँ तो वर्क हमारा क्या है, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है। देखिए, कार्य की जब हम बात करते हैं, जब वर्क की बात करते हैं तो हम क्या बात करते हैं कि कार्य कितना हुआ। कभी क्या हम इस चीज़ को मेंशन करते हैं कि वर्क हमारा किस डायरेक्शन में हुआ, नॉर्थ में हुआ, साउथ में हुआ, ईस्ट में हुआ, वेस्ट में हुआ? नहीं, हम कार्य कितना हुआ, एक न्यूमेरिकल वैल्यू, एक मात्रात्मक वैल्यू की बात कर रहे होते हैं, वही उसकी मैग्नीट्यूड है। तो वर्क की अगर मैं कहूँगी कि वर्क हमारा स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है, तो आप फटाक से दिमाग को दौड़ाएंगे कि अगर हम वर्क की बात करते हैं तो हम एक न्यूमेरिकल वैल्यू ज़रूर कह सकते हैं कि मतलब इस मात्रा में हमारा कार्य हुआ है, लेकिन किस डायरेक्शन में हुआ ये तो ज़रूरी नहीं है। तो जिसमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है वो एक स्केलर क्वांटिटी हो गया, मतलब अदिश राशि हो गई। तो हमारा जो वर्क हो गया, कार्य हो गया, कार्य ये क्या होगी हमारी स्केलर क्वांटिटी हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम डिस्टेंस की। डिस्टेंस मतलब दूरी की बात करते हैं। देखिए जब हम दूरी की बात करते हैं, एक होता है हमारा डिस्टेंस, एक होता है हमारा डिस्प्लेसमेंट। आई बात समझ में? आइए समझते हैं ताकि आप लोगों को ये कंसेप्ट क्लियर हो। देखिए सपोज करिए ये ए है, ये बी पॉइंट है, <coughs> ठीक है। एक बंदा है, क्या करता है, ए से बी तक वो गया, यहाँ तक सपोज करिए कि यहाँ पे ये 10 मीटर की दूरी है, ठीक है। कोई इंसान ए से लेकर के बी तक गया, ये डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, दूरी और विस्थापन के बीच का मैं डिफरेंस थोड़ा सा आप लोगों को बता रही हूँ। हालांकि जब आगे बढ़ते जाएंगे तो इसके बारे में हम बहुत डीपली पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को डिफ्रेंशिएट करना ईजिली आ जाए ये चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। समझिए, मान लीजिए ए और बी से एक बंदा है, ए से बी तक गया, ठीक है, कितने मीटर के डिस्टेंस है भाई, 10 मीटर की दूरी है, ठीक है। अब मैं अगर आपसे पूछूंगी कि जो डिस्टेंस है इसका, डिस्टेंस दूरी, अगर मैं आपसे कहूँ कि दूरी कितनी है, अगर मैं आपसे कहूँ कि डिस्प्लेसमेंट कितना है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, क्या ये दोनों चीज़ें अलग हैं? बिल्कुल अलग हैं। देखिए जब हम यहाँ पे विस्थापन की बात करते हैं, चलिए तो दूरी, अगर मैं आपसे ये कहूँगी कि एक इंसान है ए से बी गया और बी से फिर वो ए पे आया, समझिए एक इंसान ए से बी गया और बी से फिर वो ए ए पर आया, तो मैं आपसे टोटल डिस्टेंस पूछूंगी तो आप कहेंगे कि टोटल डिस्टेंस कितना हो गया भाई, ए से बी गया तो टेन मीटर, फिर बी से ए आया फिर टेन मीटर, मतलब टोटल कितना वो ट्वेंटी मीटर चला है। I am right? ठीक है, कितना चला ट्वेंटी मीटर, क्योंकि ए से बी में गया दस मीटर, बी से फिर वो सेम डिस्टेंस पे आ गया दस मीटर और चल गया, मतलब टोटल उसने जो दूरी तय की वो कितनी दूरी हो गई भाई, बीस मीटर की हो गई। चलिए आगे बढ़िए, लेकिन अगर मैं आपसे डिस्प्लेसमेंट की बात करूंगी, विस्थापन की बात करूंगी, तो आप विस्थापन क्या बीस मीटर ही कहेंगे? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। विस्थापन क्या हो जाएगा, जीरो मीटर। क्या हो गया, जीरो मीटर। कैसे?
कैसे? तो एक चीज़ ध्यान रखिए, जो दूरी होती है ना भाई, जो दूरी होती है आप लोगों की, वो दूरी क्या होती है कि मतलब दिए गए दूरी को, दिए गए डिस्टेंस को, मतलब जितना समय आपको दिया गया है उस समय में आपने कितनी दूरी तय की है, ठीक है। ये तो हो गया आपका डिस्टेंस, मतलब टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया। लेकिन जो विस्थापन होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट ये होता है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपने कितना जो है कि दूर तय की है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितनी आपने तय की है। अब बात कर रहे हैं हम स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, अदिश राशि और सदिश राशि की बात कर रहे हैं। तो हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं, अब बात समझिए। अगर मैं यहाँ पे कहूँ डिस्टेंस, किसकी बात कर रही हूँ, डिस्टेंस दूरी की, तो दूरी हमारा क्या हो जाता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी। वहीं अगर मैं बात करूंगी डिस्प्लेसमेंट की, विस्थापन की, तो विस्थापन क्या हो जाएगा हमारा, वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगा। जब हम डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं, डिस्प्लेसमेंट विस्थापन, ठीक है, विस्थापन की बात करते हैं तो क्या हो जाता है, वेक्टर क्वांटिटी। इसका सीधा सा मतलब है कि अगर मैं वेक्टर क्वांटिटी सदिश राशि की बात कर रही हूँ, इट मीन्स कि हम किसकी बात कर रहे हैं भाई, कि इसके पास अपना मैग्नीट्यूड भी होगा और साथ ही साथ इसका डायरेक्शन भी होगा। मतलब एक मात्रात्मक वैल्यू तो होएगी ही होएगी, लेकिन इसके साथ में क्या होना चाहिए भाई, डायरेक्शन होना चाहिए, है ना, एक दिशा होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे आप समझिए, अगर मैं आपसे कहूँगी कि मुझे सिर्फ इसकी दूरी बता दीजिए कि कोई भी इंसान ए से बी गया और बी से अगेन वो ए पे आता है, तो मुझे आप इसकी दूरी बता दो, तो आप कभी इस चीज़ की बात नहीं करेंगे कि वो, अ, जो है कि ए से बी, अ, नॉर्थ गया, साउथ गया, ईस्ट गया, वेस्ट गया, नहीं, कुछ नहीं। आप सिर्फ टोटली डिस्टेंस दूरी के केस में क्या कहेंगे कि ए से बी गया 10 मीटर, बी से फिर, अ, जो है कि ए की से फिर यहाँ बी से ए पे आया 10 मीटर, मतलब 20 मीटर उसने टोटल डिस्टेंस पूरी कर ली। लेकिन जब वहीं पे मैं डिस्प्लेसमेंट विस्थापन की बात करने लग जाती हूँ तो आप डायरेक्शन की बात करने लग जाते हैं, मतलब एक दिशा की बात करने लग जाते हैं कि वो इतना दूरी इस डायरेक्शन में तय किया है। आई बात समझ में? अब अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लेगा तो क्या आप लोगों को कन्फ्यूजन होनी चाहिए? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए ये तो होगी हम लोगों की जो है डिस्टेंस और दूरी के बारे में। चलिए कुछ और बात कर लेते हैं। जैसे मैं बात करूं टाइम की, समय क्या है फटाफट बताइए। अब तो आप लोगों को चीज़ें डिफ्रेंशिएट करने आ गया होगा, तो कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए कि समय, जब मैं टाइम की बात करती हूँ तो टाइम हमारा स्केलर क्वांटिटी है या फिर वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब अदिश राशि है या फिर सदिश राशि है।
देखिए अब टाइम आप देखिए, आपसे अगर मैं पूछूंगी कि इस समय कितना टाइम हो रहा है तो आप कहेंगे मैम पाँच बज रहे हैं। पाँच किस डायरेक्शन में बज रहे हैं, क्या आप मुझे ये बताएंगे कि नॉर्थ डायरेक्शन में पाँच बज रहे हैं या फिर, अ, साउथ डायरेक्शन में? नहीं, आप जस्ट बोलेंगे कि पाँच बज रहे हैं, मतलब एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, उसका अपना मैग्नीट्यूड है, ठीक है, लेकिन डायरेक्शन ज़रूरी नहीं है। तो इसीलिए टाइम हमारा क्या हो गया, समय हमारा क्या हो गया, स्केलर क्वांटिटी हो गया। समय हमारा क्या हो गया, स्केलर क्वांटिटी हो गया। Is that clear? चलिए कुछ और इंटरेस्टिंग बात कर लेते हैं ताकि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। अगर मैं बात करती हूँ फोर्स, किसकी बात करती हूँ, फोर्स की। फोर्स मतलब बल। बल क्या होता है, जब किसी भी चीज़ पे हम फोर्स लगाते हैं, एक तरीके का हम बल लगाते हैं तो वो एक डायरेक्शन में मूव कर रहा होता है, है ना। जैसे आप सपोज कीजिए कि ये यहाँ पे एक कोई बॉक्स है, ठीक है, इस बॉक्स पे मान लीजिए कि हमने फोर्स लगाया कितना, दस न्यूटन का लगाया। तो दस न्यूटन का जब आप फोर्स लगा रहे हैं, आप एक बात बताइए, जब फोर्स लगाएंगे तो आप एक डायरेक्शन में ही तो लगाएंगे, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, मतलब या तो इसको आप पुल कर रहे होंगे या तो आप पुश कर रहे होंगे, तो एक निर्धारित उसकी डायरेक्शन होगी, दिशा होगी। तो मतलब ये कह सकते हैं ना कि जब हम फोर्स की बात करते हैं तो हम डायरेक्शन की बात करते हैं, और जब डायरेक्शन मतलब एक मैग्नीट्यूड अपना वैल्यू तो उसका होगा कि दस न्यूटन का हमने उस पर फोर्स लगा दिया, लेकिन हम वहाँ पे एक दिशा की भी बात कर रहे होते हैं, आई एम राइट। तो जब हम दिशा की बात कर रहे होते हैं तो सीधी सी बात है किसकी बात कर रहे हैं, सदिश राशि की। तो जो हमारा फोर्स हो गया वो क्या हो गया, जो हमारा बल हो गया, फोर्स हो गया, वो क्या हो गया, हमारा सदिश राशि हो गया, वेक्टर क्वांटिटी हो गया। Is that clear? चलिए और आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं किसकी, प्रेशर की, दाब की। चलिए बताइए प्रेशर क्या हो जाएगा, तो भाई प्रेशर हमारा क्या हो जाएगा, स्केलर क्वांटिटी हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? अगेन जब हम प्रेशर की बात करते हैं, इमेजिन करके देखिए, क्या प्रेशर में हम कभी ये बात करते हैं कि प्रेशर किस डायरेक्शन में लग रहा है? जी नहीं, हम प्रेशर की एक क्वांटिटी बता सकते हैं, उसका अपना मैग्नीट्यूड होता है, पर डायरेक्शन ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है। चलिए आगे अब हम लोग बात करते हैं जो है कि अगर बात करते हैं हम लोग वेट की, ठीक है, एक होता है हमारा वेट, एक होता है हमारा मास। अब मुझे बताइए कि जो <coughs> वेट और मास, मास हमारा द्रव्यमान हो गया, वेट हमारा वजन हो गया, तो आप मुझे बताइए कि जो वेट है और मास है, इन दोनों में क्या स्केलर क्वांटिटी, क्या वेक्टर क्वांटिटी है। I hope कि आप लोगों को कंफ्यूजन आप लोगों का दूर हो गया होगा कि हम जब डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं, राइट। चलिए वेट मैंने क्या कहा कि वेट हमारा हो गया वजन, ठीक है। वेट क्या हो गया हमारा? वजन। वहीं अगर हम बात करते हैं मास की, मास क्या हो गया हमारा? द्रव्यमान। तो एक बात सोचिए कि इसमें किसमें मास और वेट, हमारे वजन और द्रव्यमान में किसमें डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ रही है, वजन में या फिर हम कह लें कि मास में? तो देखिए हमारा जो मास है, जो हमारा द्रव्यमान है, अभी हमने पढ़ा, पहली बात तो ये कि ये हमारी fundamental quantity है, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखिए, जो हमारा मास होता है वो क्या होता है हमेशा स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। जब हम मास की बात कर रहे होते हैं, द्रव्यमान की बात कर रहे होते हैं तो स्केलर क्वांटिटी, लेकिन अगर हम वेट की बात कर रहे होते हैं, वजन की बात कर रहे होते हैं तो वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है। वेट क्या होता है हमारा? वेक्टर क्वांटिटी होता है, सदिश राशि होती है। आगे बात समझ में, चलिए थोड़े बहुत और एग्जाम्पल कर लेते हैं। अगर हम कुछ और एग्जाम्पल बात करें तो बात करते हैं हम जैसे कि सपोज करिए एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, बताइए फटाफट, एरिया हो गया, वॉल्यूम हो गया, ये सब क्या है आपकी स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर कीजिए। देखिए जब हम बात करते हैं वॉल्यूम की, एरिया की, तो आप एक बात बताइए कि जब हम एरिया वॉल्यूम की बात कर रहे होते हैं तो क्या इसमें हम किसी दिशा के बारे में बात कर रहे होते हैं कि इस दिशा में ये एरिया है या ये वॉल्यूम इतने दिशा में बढ़ रहा है? नहीं, हम सिर्फ उसके अमाउंट की बात कर रहे होते हैं। और जहाँ पे मैग्नीट्यूड मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू सिर्फ अमाउंट की बात करें, वहाँ पे हम लोग किसकी बात कर देते हैं भाई, तो हम बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी की। मतलब अगर बात करें हम एरिया, क्षेत्रफल, ठीक, बात करें हम वॉल्यूम, आयतन, तो क्या हो जाता है हमारा स्केलर क्वांटिटी, अदिश राशि हो जाती है। बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कुछ हम लोगों के एग्जाम्पल्स थे। आई होप आप लोगों को डाउट क्लियर हो गया होगा कि हमें देखिए अभी स्केलर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी बहुत सारी हैं, है ना। अगर देखें तो हम बहुत सारी है, लेकिन हमें ये चीज़ रटनी नहीं है एग्ज़ाम में। हालांकि जितने इंपॉर्टेंट थे, जहाँ से क्वेश्चन जनरली आए हुए हैं आपके एग्ज़ाम में, लगभग मैंने सारे करवा दिए हैं, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिए, पीडीएफ हालांकि आप लोगों को मिल जाएगी, उसमें और भी मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे तो हम सिर्फ आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब आप लोगों को आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो हमें रटे बिना हम चीज़ों को सही आंसर कैसे करके नंबर ले सकते हैं। अगर बाई चांस हम भूल भी जाते हैं तो हम किस तरीके से उसको समझ सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये चीज़ें आप लोगों को ज़्यादा बेहतर समझ में आई होंगी कि कितना ईजिली आप इस चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हमारे इम्पॉर्टेंट था टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी के, जिसमें हम बात कर रहे थे।
ठीक है, स्केलर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, यकीन मानिए आप लोगों के एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन तो हर एग्जाम में आप लोगों को देखने मिलता है। और बात करते हैं हम अपनी वर्दी बैच की, तो यकीनन यहाँ से एक से दो क्वेश्चन तो तय है, इसलिए इस टॉपिक को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए अच्छा, एक क्वेश्चन और मैं आप लोगों को देती हूँ। एक्सेलरेशन की जब बात करते हैं, जब बात करते हैं हम त्वरण की, एक्सेलरेशन की, तो एक्सेलरेशन क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है? आंसर कीजिए आप लोग कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तब तक हम आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम जो है कि कुछ लेंथ्स के कंसेप्ट से इम्पोर्टेंट जो है कि क्वेश्चंस जो हमारे बनते हैं, क्योंकि हमने क्या कहा कि जब हम बात करते हैं फिजिकल क्वांटिटी में तो लेंथ, मास और टाइम के ही टर्म में बात करते हैं। लेंथ, मास और टाइम, मतलब लेंथ की क्या बात करते हैं, जब हम दूरी की, डिस्टेंस की भी बात करते हैं तो हम किसकी बात कर रहे होते हैं, लेंथ की बात कर रहे होते हैं। मास की बात तब हम करते हैं जब हम द्रव्यमान की बात कर रहे होते हैं, है ना, और टाइम सेकंड की। फिलहाल हम लेंथ को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे एग्जाम में इससे बनते हैं। <coughs> चलिए बात करते हैं अगर हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है, लेंथ से ही रिलेटेड सारी बातें हम करेंगे अभी। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट जहाँ से कि जनरली क्वेश्चंस आते ही आते हैं। अगर हम बात करते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, क्या जानते हैं आप लोग एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के बारे में? फिलहाल आप लोग मुझे एक्सेलरेशन का आंसर कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, ठीक है, कि जो एक्सेलरेशन होता है वो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है या फिर स्केलर क्वांटिटी होता है। तब तक आई होप आप लोगों ने इसका आंसर किया होगा। देखिए जो एक्सेलरेशन होता है ना, एक्सेलरेशन क्या होता है हमारा, वेक्टर क्वांटिटी होता है, स्केलर क्वांटिटी नहीं होता है। मतलब एक्सेलरेशन के लिए मैग्नीट्यूड के साथ साथ हमें डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। किसकी ज़रूरत पड़ती है? डायरेक्शन की। ठीक है, तो नोट कर लीजिए, हालांकि पीडीएफ में मेंशन है ये सब, पीडीएफ में और भी कुछ एग्जांपल्स इससे ज़्यादा आगे भी मेंशन है। चलिए बात कर रहे हैं हम लोग एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, मतलब खगोलीय यूनिट के बारे में। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? Astronomical unit, astronomical unit, astronomical unit मतलब खगोलीय यूनिट, खगोलीय यूनिट की बात करते हैं। ठीक है, चलिए अब बताइए कि जो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट होता है वो क्या होता है। अगर एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की मैं बात करूं तो क्या होता है, ठीक है, क्या होता है फटाफट बताइए।
देखिए जब हम एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की बात कर रहे होते हैं तो मतलब हम ये कहते हैं कि एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होती है। तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होती है, पहली बात तो ये समझिए कि इसको हम डिनोट किस सिंबल से करते हैं, तो हम इसको डिनोट करते हैं ए यू से, ठीक है, इस तरीके से। ए यू क्या हो गया, तो ये हमारी, अ, सिंबल हो गई किसकी, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं कि जो हमारी एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होती है। तो एक बात समझिए कि सन, सूर्य और पृथ्वी, ठीक है, सूर्य और पृथ्वी, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है, किसके बीच की दूरी, सूर्य और पृथ्वी, सन और अर्थ के बीच की जो दूरी होती है, उसी दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, एक एस्ट्रोनॉमिकल। आगे बात समझ में, ठीक है। क्वेश्चन कैसे कंफ्यूज कर सकता है, ऑप्शन में दे देगा one astronomical unit is equal to what, distance between sun earth, sun moon, earth या मून, तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगी। इसलिए आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जब हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की बात कर रहे होते हैं, एक खगोलीय यूनिट की बात कर रहे हैं, इसका मतलब हम लोग बात कर रहे हैं सूरज और पृथ्वी के बीच की दूरी, ठीक है। किसके बीच की दूरी, सूरज और पृथ्वी, सन और अर्थ के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसी को हम क्या कहते हैं, खगोलीय यूनिट कहते हैं, ठीक है। मतलब distance between, distance between sun and earth, ठीक है। मतलब सूरज और पृथ्वी के बीच की जो दूरी होती है उसको हम क्या कहते हैं, तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, खगोलीय यूनिट कहते हैं, ठीक है। चलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जनरली एग्जाम में आपके न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में कितने मीटर होते हैं, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं लंबाई की, लेंथ की। लेंथ किसकी यूनिट होती है, जनरली जो डिस्टेंस होता है वो उसमें भी हम बात करते हैं लेंथ की। तो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो मुझे बताइए कि कितने मीटर होता है, one astronomical is equal to कितने metre. Very important question, direct question बनता है, एक नंबर आपका यहाँ से हो जाता है। तो जब हम बात करते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की, तो इसका मतलब है कि one astronomical unit is equal to one point four nine five, one point four nine five into ten raise to power eleven metre. ये न्यूमेरिकल वैल्यू आपको याद करनी है, ये इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा कि यहाँ पे हम बात करेंगे वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कितने metre, one point four nine five into ten raise to power eleven metre. Generally क्या होता है कि क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने का क्वेश्चन करेगा। कैसे कंफ्यूज करेगा, वैल्यू आपको दे देगा one point four eight five ten raise to power ten metre, ठीक है, one point three five eight into ten raise to power nine metre. इस तरीके से बहुत सारी वैल्यू, थोड़ी थोड़ी वैल्यू चेंज कर देगा और आपसे पूछेगा कि भाई वैल्यू क्या है, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि इसकी जो वैल्यू है ना वन एस्ट्रोनॉमिकल में, ये आपको रट ही लीजिए, समझिए कि आपको रटना ही है और बिल्कुल सही सही यूनिट के साथ ही रट लीजिए, ठीक है। क्योंकि जब वन एस्ट्रोनॉमिकल की बात होगी तो one point four nine five into ten raise to power, uh, eleven metre. जैसे ही क्वेश्चन आपका टफ बनाने की कोशिश होगी तो इस तरीके का क्वेश्चन तुरंत बनता है, ठीक। क्वेश्चन क्या बनेगा यहाँ से, बात होगी भाई वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, तो ए वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या हो गई, मतलब डिस्टेंस, जो दूरी है किसके बीच की, पृथ्वी और सूर्य के बीच के, किसके बीच की, सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी होती है उसको हम एस्ट्रोनॉमिकल खगोलीय यूनिट कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में कितने मीटर होते हैं, तो हम कहेंगे one point four nine five into ten raise to power eleven metre, ये इसकी वैल्यू हो जाती है। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये दो क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये दोनों ही क्वेश्चन आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे, ठीक है। बाकी की चीज़ें पूरे डेफिनेशन के साथ पीडीएफ में आप लोगों को मिल जाएगी। यहाँ पे चीज़ें मैं सिर्फ आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की बात हम कब कर रहे होते हैं, जब हम बात कर रहे होते हैं डिस्टेंस की, दूरी की, मतलब लेंथ की, <clears throat> ठीक है। लेंथ का मतलब भी यही होता है ना, डिस्टेंस। जब दूरी की बात कर रहे होते हैं तो मतलब हम लेंथ की बात कर रहे होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं light year, very very important light year. जब हम लाइट ईयर की बात करते हैं तो बताइए कितने लोग जानते हैं भाई कि लाइट ईयर क्या होता है। लाइट ईयर, प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष, लाइट ईयर। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो लाइट ईयर होती है ये यूनिट किसकी है, ठीक है। तो ध्यान रखिए लाइट ईयर किसकी यूनिट है, डिस्टेंस की। सबसे पहले किसकी यूनिट है, डिस्टेंस, दूरी, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड, कई एग्जाम का रिपीटेड क्वेश्चन है और पूरी पूरी संभावना है कि आपके यूपीपी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। चलिए जब लाइट ईयर की बात करते हैं, प्रकाश वर्ष भाई किसकी यूनिट है, तो डिस्टेंस की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है। आगे बढ़िए, बात करते हैं कि लाइट ईयर होता क्या है। जब हम एक प्रकाश वर्ष की बात कर रहे होते हैं तो एक प्रकाश वर्ष का मतलब हम किसके बारे में बात कर रहे होते हैं, तो एक चीज़ ध्यान रखिए कि distance travelled by light in a year, मतलब एक साल में जो प्रकाश कितनी दूरी तय करता है, प्रकाश एक साल में कितनी दूरी तय करता है, उसी की बात करते हैं हम लाइट ईयर की।
ठीक है, तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये समझिए तय है कि लाइट ईयर किसकी डिस्टेंस है, आ, आ, किसकी यूनिट है, डिस्टेंस की। दूसरी चीज़, वन ईयर में, एक साल में एक जो लाइट है वो कितना एक साल में डिस्टेंस पूरी दूरी तय करता है, वही हमारा क्या कहलाता है, लाइट ईयर। ठीक है, प्रकाश वर्ष। ठीक, तो distance, distance travelled by light in a year. ठीक है, आगे बात समझ में, एक साल में या एक वर्ष लिख लीजिए, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा, प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी। ठीक है, एक साल में कितनी दूरी तय की गई है, किसके द्वारा, एक प्रकाश के द्वारा, उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रकाश वर्ष या फिर लाइट ईयर। ठीक है, चलिए, किसकी यूनिट है, डिस्टेंस। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक लाइट ईयर में कितने मीटर होता है, जिसको भी पता है आंसर कीजिए। One light year is equal to कितने मीटर। देखिए वन लाइट ईयर में हमारा कितना हो जाता है, nine point four six into ten raise to power fifteen metre, nine point four six into ten raise to power fifteen metre. ठीक है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। डायरेक्ट आपका यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक लाइट ईयर में कितने मीटर होते हैं, तो आप कहेंगे nine point four six into ten raise to power fifteen metre. ये वैल्यू जितनी मैं लिखवा रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डायरेक्ट आपके इस वैल्यू से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि वन लाइट ईयर में कितने metre, nine point four six into ten raise to power fifteen metre. Light year किसकी <coughs> यूनिट है, डिस्टेंस, दूरी की। लाइट ईयर होता क्या है, एक प्रकाश के द्वारा एक साल में तय की गई दूरी को हम लाइट ईयर कहते हैं। ठीक है, आगे बात समझ में, ये हम लेंथ की। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं पार्सेक की। पार्सेक क्या होता है, अगर हम बात करते हैं पार्सेक की, ये तो था हमारा लेंथ, लाइट ईयर, प्रकाश वर्ष की बात हो गई। अब बात करते हैं हम पार्सेक की। किसकी बात करते हैं, पार्सेक। चलिए, अब ये पार्सेक क्या होती हैं, बात कर रहे हैं लेंथ की तो मतलब हम किसी डिस्टेंस के बारे में ही बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो अगर हम पार्सेक की बात करते हैं तो एक चीज़ समझिए कि जो पार्सेक होता है हम लोगों का, ये क्या होता है, पहली बात तो जो बहुत लार्ज डिस्टेंस मतलब बहुत दूर की जो डिस्टेंस होती है उसको मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि सौर मंडल से भी बाहर जब हम जब बहुत लार्ज डिस्टेंस, बहुत दूर की दूरी नापनी होती है, तब हम बात कर रहे होते हैं किसकी, पार्सेक की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो मतलब larger distance outside the solar system, ठीक है। To measure, to measure larger distance outside the, outside the solar system, ठीक है। मतलब हम क्या, हम कैसी डिस्टेंस, पहली बात तो ये ध्यान रखिए कि लार्जेस्ट डिस्टेंस मतलब बहुत जब बड़ी डिस्टेंस की, बहुत, अ, दूर की डिस्टेंस की जब हम बात करते हैं तब किसकी बात करते हैं, पार्सेक की। मतलब सोलर सिस्टम मतलब बाहर जा कर के ब्रह्मांड की जब हम बात कर रहे होते हैं उस समय वहाँ पे हम बात कर रहे होते हैं किसकी, पार्सेक की बात कर रहे होते हैं। अगेन सेम क्वेश्चन, पार्सेक किसकी यूनिट है, तो डिस्टेंस की है, ठीक है। मतलब जब डिस्टेंस लेंथ की बात कर रहे होते हैं तो वहाँ हम पार्सेक की बात करते हैं। वन पार्सेक में कितने metre, again same question, important question, one parsec is equal to <coughs> कितने मीटर होता है, तो एक चीज़ ध्यान रखिए, three point zero eight, three point zero eight ten raise to power six metre. One parsec में कितने मीटर, तो वन पार्सेक में हो जाएगा three point zero eight into ten raise to power six metre. Is that clear? ये एक पार्सेक की वैल्यू हो गई मीटर में। तो पार्सेक किस, अ, क्या होती है, हमें लार्जर डिस्टेंस जब पता करना होता है, अ, आउटसाइड द सोलर सिस्टम, मतलब सोलर सिस्टम ब्रह्मांड से बाहर जाकर के, मतलब या कह लो कि सौरमंडल से बाहर जाके जब हम बहुत बड़ी दूरी की बात, बात करते हैं तब हम बात कर रहे होते हैं पार्सेक की, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन, पार्सेक एक पार्सेक में कितने मीटर, तो three point zero eight into ten raise to power six metre, ठीक। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन आता है कि जब हम दूरी की बात कर रहे होते हैं, पार्सेक, लाइट ईयर और एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की जब बात कर रहे होते हैं तो इन तीनों को बढ़ते क्रम या घटते क्रम में अरेंज करने के लिए भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, कि मतलब सबसे बड़ी डिस्टेंस की यूनिट कौन है, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, ठीक है, या तो बढ़ते क्रम में या तो घटते क्रम में, दोनों में से किसी में भी बात कर सकता है, ठीक है। तो जब हम बात कर रहे होते हैं तो सबसे बड़ी यूनिट जो होती है वो क्या हो जाएगी, पार्सेक, उसके बाद लाइट ईयर, और उसके बाद जो हो जाएगा क्या होगा, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो सबसे बड़ी यूनिट पार्सेक, ठीक है, सबसे बड़ी unit parsec, next one is, uh, light year, वैल्यू से भी आप देख सकते हैं, देन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से भी क्वेश्चन, ये कंसेप्ट है, क्वेश्चंस तो कई सारे कई अलग-अलग फ्रेम में बन सकता है, क्योंकि इसको कई बार, अ, डिसेंडिंग और असेंडिंग ऑर्डर दोनों में आप लोगों को, अ, अरेंज करने के लिए आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है, या फिर जो है कि डायरेक्ट इसके कंसेप्ट से क्वेश्चन बन सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का ये आपके मीटर की यूनिट से भी बनता है, उसकी वैल्यू पूछ लेता है, ठीक है। तो ये तो पूरे डिस्टेंस के मेजरमेंट की बात हो गई। यहीं से क्वेश्चन अगर Units Measurement के डिस्टेंस का पोर्शन अगर आप देंगे, लेंथ की बात करेंगे, तो इसी तरीके के क्वेश्चंस आप लोगों के बनते हैं, ठीक है। इससे बाहर क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ओवर करते हैं। नेक्स्ट हम Units and Measurement को ही कंटिन्यू करेंगे और कल हम जो बात करेंगे उसमें हम पढ़ेंगे कि जो हमारी भौतिक राशियां हैं, जो physical quantities हैं, उनका हम जो है कि, अ, अ, Dimensions कैसे निकालते हैं, उनके इंपॉर्टेंट si unit कैसे निकालते हैं। यकीन मानिए दो से तीन क्वेश्चन वहाँ से इंपॉर्टेंट है बनना, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो आप लोगों की वर्दी बैच स्टार्ट होने वाली है सारे बेहतरीन आप लोगों को मटेरियल्स मिलेंगे पीडीएफ और नोट्स के साथ, ठीक है। तो चैनल के सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। अगर आप लोगों को लेक्चर समझ में आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो इसको लाइक कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके, और दोस्तों के साथ अपने शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिए। ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक ये चैनल जो है कि शेयर करिए ताकि सब लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम इस, इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। कल के लेक्चर में इंपॉर्टेंट बातें करेंगे si unit और Dimensions के बारे में, कौन-कौन से क-, जो भौतिक राशियां हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो जनरली जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। तब तक आप लोग लेक्चर को समझिए, पढ़िए, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आंसर करके अपने डाउट को भी पूछ लीजिए, ठीक है, और रिविजन करते रहिए। Thank you.